हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग? तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक डाउट क्लियर कर देते हैं। जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि हाल ही में मैंने अश्वत्थामा के इंट्रो वीडियो पर रिएक्शन दिया था और वहां पे हुआ ये कि बहुत से लोगों के कमेंट्स आने लग गए और कुछ नेगेटिव कमेंट्स भी थे दोस्तों। बट दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि जैसा कि आप लोग कह रहे थे कि ब्रो तुम बॉलीवुड को क्रेडिट दे रहे हो इस मूवी के लिए, ये एक टॉलीवुड मूवी है ना कि बॉलीवुड। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैं कोई क्रेडिट नहीं दे रहा हूं बॉलीवुड को इस मूवी के लिए, ठीक है। और जब मैंने अश्वत्थामा के इंट्रो पे रिएक्शन दिया था तब मुझे कुछ भी नहीं पता था यार कि ये क्या है, बॉलीवुड है, टॉलीवुड है या हॉलीवुड है, ठीक है। आ, बस मैंने उस टाइम पे इसको ट्रेंड पे आ, चलते हुए देखा था तो मैंने सोचा यार ये क्या चीज़ है यार, चलो देख के एक बार ट्राई करते हैं, रिएक्शन दे लेते हैं कि आखिर है क्या चीज़ है। बट यहाँ तो सब कुछ उल्टा ही हो गया यार। मुझे तो यार ये भी नहीं पता था कि ये हमारे सुपरस्टार prabhas की मूवी है। तो दोस्तों देखो यार, मैं तो आपसे इतना ही कहना चाहता हूं, अगर दोस्तों मेरी वजह से किसी के भावनाओं को ठेस पहुंची हो तो मुझे माफ कर देना दोस्तों, I am so sorry. और दोस्तों रही बात थंबनेल की, थंबनेल का मतलब ये था कि बॉलीवुड को देखो यार साउथ इंडस्ट्रीज के साथ अब काम करने का मौका मिल रहा है, ठीक है। तो उनके लिए एक बहुत ही अच्छी बात है ये कि उन्हें देखो कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा, ठीक है। क्योंकि बॉलीवुड में बिल्कुल का बिल्कुल कचरा भरा हुआ है, बिल्कुल कचरा भरा हुआ है, कचरा का कचरा है, सब कुछ कचरा ही कचरा है, कुछ एक्टर्स को छोड़ के बस, ठीक है। जैसे कि हमारे राजकुमार राव, मनोज बाजपेयी और हैं यार, ऐसी बात नहीं है, पंकज त्रिपाठी जी हो गए हमारे, कुछ कलाकार हैं, ठीक है। उनकी मूवीज़ की बात अलग है, बट आप भी जानते हैं कि बॉलीवुड में किस टाइप की मूवीज़ आ रही हैं, जो कि अभी के टाइम पे मुझे नहीं लगता कि कोई भी चल रहा है बॉलीवुड में, ठीक है। तो दोस्तों मेरे थंबनेल का मतलब यही था कि बॉलीवुड को अब देखो, अब जाके वो अपनी लाइफ में कुछ अच्छा कर रहे हैं, मीन्स कि टॉलीवुड के स्टार्स और टॉलीवुड के इंडस्ट्रीज डायरेक्टर्स के साथ काम कर रहे हैं, जो कि उनकी ज़िंदगी का सबसे one of the best moment मैं मानता हूँ। उन्हें कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा ही मिलेगा, बस और कुछ मतलब नहीं था उस थंबनेल का। तो दोस्तों इस बात को ज़्यादा ना बढ़ाए, तो आइए दोस्तों कंफ्यूजन को ना ज़्यादा बढ़ाते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम रिएक्ट करने वाले हैं kalki के Glimpse के ऊपर, ठीक है। तो आइए देखते हैं कि आखिर ये क्या बवाल है। तो दोस्तों are you ready? Let's get started. One two three go. Holy shit, वो वो
What is Project K?
यार Glimpse तो बहुत ही धांसू था यार। तो दोस्तों इसमें हम देख सकते हैं कि आ, कुछ बच्चे हैं, कुछ लोग हैं जहाँ पे मेरे हिसाब से वो सरवाइव कर रहे हैं बुरे लोगों के बीच में, ठीक है। और यहाँ पे मैं देख सकता हूँ कि deepika padukone भी है, ठीक है। और ये भी मेरे लिए एक एक तरीके से सरप्राइज था, ठीक है। मेरे को पता नहीं था कि deepika padukone भी है यार, देख लो, मुझे deepika padukone के बारे में पता नहीं था। तो दोस्तों वाकई में हमारे prabhas कुछ यूनिक लेके आ रहे हैं सच में, और काफ़ी बढ़िया मूवी लग रही है दोस्तों। ये एक तरीके से मेरे को हल्का फुल्का साइंस फिक्शन जैसी मूवी भी है, वैसे पूरा ही साइंस फिक्शन है। इसमें हम देख सकते हैं कि कैसे prabhas टेक्नोलॉजीज़ के साथ खेल रहे हैं। उनके पास एक तरीके का सुपर सूट है जिसमें वो एक तरीके से सुपर ह्यूमन के भी ह्यूमन लग रहे हैं, वो <laughs> काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं यार। और सच में दोस्तों मैं prabhas को उस लुक में एक यूनिक रोल में देखना चाहता हूँ। और दोस्तों ये मूवी आने वाली है 9 मई को, ठीक है, और आज है 25 तारीख, और बहुत जल्द इस मूवी को हम देख पाएंगे क्योंकि ये अगले महीने ही आ जाएगी। अप्रैल का महीना चल रहा है, नहीं मई <laughs> तो दोस्तों 9 मई को मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा जहां से आप इस मूवी को आराम से डाउनलोड कर सकते हो बिना किसी दिक्कत के, ठीक है। मैं आपको वहां पे मेगा का या गूगल ड्राइव का लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा जहां से आप बिना किसी दिक्कत के इस मूवी को डाउनलोड करके इस मूवी का लुत्फ उठा सकते हो। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही, हम फिर मिलेंगे इसी तरह के मजेदार वीडियोस के साथ एंड रिएक्शंस के साथ। देखते रहिए मिस्टर रिएक्शंस, और इसी तरह के मूवी अलर्ट्स और उन्हें डाउनलोड करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। तो मेरे प्यारे दोस्तों हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आप खुश रहिए और स्वस्थ रहिए।